इजरायली हमले में हिजबुल्लाह का चीफ हसन नसरुल्लाह मारा गया है। इजराइल डिफेंस फोर्स ने शनिवार को यह दावा किया है। जानकारी के मुताबिक आईडीएफ यानी कि इजरायली डिफेंस फोर्स ने कहा है कि उन्होंने लेबनान की राजधानी बेरूत में हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर 27 सितंबर को हवाई हमला किया था, जहां नसरुल्लाह भी मौजूद था। हालांकि हिजबुल्लाह की तरफ से अभी तक नसरुल्लाह की मौत की पुष्टि नहीं हुई है। बेरूत पर हमले के कई घंटे बाद भी हिजबुल्लाह ने नसरुल्लाह के ठीक होने पर कोई बयान जारी नहीं किया था। बता दें कि नसरुल्लाह उन्नीस सौ बानवे से ईरान समर्थित संगठन हिजबुल्लाह का चीफ बना था। वह संगठन के फाउंडर मेंबर्स में से एक था। इजराइल ने 30 जुलाई को लेबनान पर एक एयर स्ट्राइक में हिजबुल्लाह के दूसरे सबसे सीनियर लीडर फुआद शुकर को मार गिराया था। इसके ठीक अगले दिन 31 जुलाई को ईरान पर हमला कर हमास चीफ इस्माइल हानिये को भी मार गिरा दिया था। अब हिजबुल्लाह की लीडरशिप कोई सीनियर नेता के हाथ नहीं है। वहीं हमास की लीडरशिप में सिर्फ याह्या सिनवार जीवित है, जो गाजा में मौजूद है।